नमस्कार दोस्तों, आप सभी का discoveryias पर स्वागत है। आज के इस सेशन में हम 68th BPSC prelims exam में जो भूगोल और पर्यावरण का सेक्शन आता है उस संदर्भ में आज रणनीति पर चर्चा करेंगे कि इसमें जो क्वेश्चन आते हैं इस खंड से, उन क्वेश्चंस को कैसे डील किया जा सकता है, किस सेक्शन से ये क्वेश्चन आते हैं और हमें किन सेक्शन पर ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है। अगर हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को अगर रीड करते हैं तो उनमें से कुछ कुछ चीज़ें सामने निकल कर आती हैं, तो उन सभी पर आज हम चर्चा करेंगे इस सेशन में। देखिए, geography और जो एनवायरनमेंट का सेक्शन है उसके साथ सबसे बड़ी अच्छी बात यह है कि अगर इसमें से 15 क्वेश्चन आए हैं तो आप 14, 13 आराम से बना सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत आने वाली नहीं है। लेकिन उसके लिए चाहिए ये कि आप क्या रहें, फोकस रहें। जो सेक्शन आते हैं उन पर आप अच्छे से पकड़ बना लेंगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। मुझे लगता है geography और एनवायरनमेंट एक ऐसा सेक्शन है जिसे सही करने के लिए ही दिया जाता है। तो आप अगर इसको अच्छे से अटेम्प्ट करेंगे तो 15 से 16 क्वेश्चन आप आराम से बना सकते हैं, इसमें कोई परेशानी नहीं होने वाली है और बिल्कुल सही होने वाले क्वेश्चन आते हैं। तो आज हम इस पर चर्चा करते हैं कि कहाँ कहाँ से क्वेश्चन आता है, कैसे उसे फोकस करना है। तो देखिए, सबसे पहले देखिए, अगर हम बात करें geography और प्लस एनवायरनमेंट के सेक्शन की, तो यहां से लगभग 15 से 16 क्वेश्चन आते हैं। ये प्रीवियस ईयर का ट्रेंड देखें तो 15 से 16 क्वेश्चन इसमें से आते हैं, लेकिन अभी तक वो ज्यादा फोकस इस पे रखता है। लेकिन जो आने वाला दौर है, जो ये दौर चल रहा है, ये एनवायरमेंटलिज्म का दौर है, पर्यावरणवाद का दौर है, जिसमें हर मुद्दे को पर्यावरण से जोड़ के देखा जाता है। तो संभावना है कि आने वाले समय में एनवायरमेंट पर फोकस कर देगा। देखिए, यूपीएससी में भी एनवायरमेंट पे काफी फोकस किया जाता है, अन्य पीसीएस एग्जाम में भी एनवायरमेंट पर काफी फोकस होने लगा है। तो bpsc में अभी तक ज्यादा फोकस geography पर है, लेकिन थोड़ा बहुत फोकस एनवायरमेंट पर भी है। लेकिन विद टाइम, समय के साथ मुझे लगता है कि वो geography के साथ साथ इस पर भी अपना फोकस करना शुरू करेगा। तो इससे भी क्वेश्चन आगे बढ़ने की संभावना है, कम होने की नहीं। और दूसरी सबसे बड़ी बात इसकी ये है कि ये सभी के सभी क्वेश्चन आप 15 से 16 है तो 14 तो आराम से बना सकते हो, 14 से 13 से 14 की रेंज में आराम से बना सकते हो। जिस हिसाब से इस बार कट ऑफ गई है उस हिसाब से आपको इस सेक्शन में तो सही करना ही बनता है कि आप इतना करेंगे स्कोर तभी आप उस स्कोर तक पहुंच पाएंगे कि आप सेलेक्ट हो पाए। तो अब हम देखते हैं कि इस geography के सेक्शन से क्वेश्चन कहां कहां से आते हैं, कैसे उन्हें तैयार करना है। देखिए, देखो सबसे पहला जो सेक्शन है जिस पर bpsc फोकस कर रहा है वो है वर्ल्ड रीजनल geography, विश्व प्रादेशिक भूगोल। विश्व प्रादेशिक भूगोल। तो विश्व प्रादेशिक भूगोल में क्या सेक्शन है, इसमें आपको कई बार जनरली आप मैपिंग भी कह देते हैं, लेकिन ये मैपिंग नहीं है। ये इस विश्व प्रादेशिक भूगोल में आपको सभी चीजों को इंक्लूड करना होता है। देखिए इस सेक्शन में वो आपसे पर्वतों के बारे में क्वेश्चन ले रहा है, इस सेक्शन में आपसे वो जल संधियों के संदर्भ में क्वेश्चन ले रहा है, इस सेक्शन से वो खनिजों के बारे में आपसे क्वेश्चन ले रहा है, इस सेक्शन से वो आपसे जनजातियों के संदर्भ में क्वेश्चन ले रहा है, आपसे स्थानों के बारे में, लोकेशंस के बारे में, अवस्थिति के बारे में क्वेश्चन ले रहा है। इसके बाद वो, इसके बाद वो आपसे इसके संदर्भ में, जलवायु के संदर्भ में भी क्वेश्चन ले रहा है। तो इस तरह से विश्व प्रादेशिक भूगोल में अलग-अलग सेक्शन में से अलग-अलग क्वेश्चन है। तो आपको इसे इंटीग्रेटेड करके पढ़ना होगा, एकीकृत करके पढ़ना होगा। जैसे पर्वतों के संदर्भ में अगर मैं देखूं तो उसने एक बार पूछा कि पिरेनीज पर्वत कहाँ अवस्थित है। जल संधियों के संदर्भ में उसने एक बार क्वेश्चन पूछा है कि लाल सागर को हिंद महासागर से जोड़ने वाली जल संधि कौन सी है। इसी तरह उसने एक बार आपसे बोस्पोरस जल संधि के बारे में पूछा है। खनिज के संदर्भ में वो आपसे क्वेश्चन पूछ चुका है कि रूर किस क्षेत्र के लिए प्रसिद्ध है, रूर क्षेत्र जो है वो किसके लिए प्रसिद्ध है, लॉरेन क्षेत्र किसके लिए प्रसिद्ध है। तो इस तरह के क्वेश्चन इसमें से आए हुए हैं। जनजातियों के संदर्भ में मसाई, सकाई, खिरगीज के बारे में पूछ चुका है आपसे। अगर मैं लोकेशन के बारे में पूछूं तो पूछा है कि नियाग्रा फॉल कहाँ अवस्थित है। तो इसके बाद जलवायु के संदर्भ में पूछें तो भूमध्य सागरीय जलवायु कहाँ अवस्थित है। तो इस तरह के बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन वो आपसे पूछता है, लेकिन इतना सारा फैक्ट हो जाता है कि आपको याद करने में प्रॉब्लम होने लगती है। तो इस संदर्भ में देखो कैसे तैयारी करनी है। इस संदर्भ में हम प्रादेशिक अप्रोच अपनाते हैं। देखो नाम ही उसका वर्ल्ड रीजनल geography. तो इसमें हम क्या करें, जैसे हम नॉर्थ अमेरिका लें, अगर हम नॉर्थ अमेरिका को लें तो हम क्या करें, इस संदर्भ में नॉर्थ अमेरिका लिया तो इसी नॉर्थ अमेरिका पर हमें क्या करना होगा, फिजिकल फीचर्स को पढ़ें, भौतिक अवस्थितियों को देख लें, जल जल संधियां इसके आसपास की देख लें, इसी में हम जनजातियां देख लें, इसी पर हम खनिज देख लें, इसी पर हम जलवायु को देख लें। तो हम अगर एक कॉन्टिनेंट को तैयार करेंगे तो उस संदर्भ में हम सभी पहलुओं को एक के ऊपर एक के ऊपर एक सुपर इम्पोज्ड करते चले जाएंगे, तो आपके लिए इसको तैयार करना बहुत ईजी हो जाता है।
और फिर अगर कोई भी क्वेश्चन आता है तो आप आराम से सही कर सकते हो। यहाँ पर नदियां कौन सी हैं, जल संधियां कौन सी हैं, झीलें कौन सी हैं, खनिज कौन से हैं। इसी तरह फिर हम साउथ अमेरिका को देखें, साउथ अमेरिका के बाद अफ्रीका, यूरोप, सभी कॉन्टिनेंट को हम वन बाय वन देखें और सभी चीजों को इसके ऊपर सुपर इम्पोज कर लेंगे तो ये आपके लिए इजी हो जाता है। तो विश्व प्रादेशिक भूगोल से वो काफी क्वेश्चन लेता है, तो इस सेक्शन को हम इस तरह से तैयार कर सकते हैं कि कम समय में ज्यादा आउटपुट आ सके। तो और इस पे करना भी क्या है, हम इसी मैप पर ही सब चीजों को और सुपर इम्पोज करते चले जाएं, एक के ऊपर एक लगाते जाएंगे तो इसी के आसपास मैप पर ही सब कुछ लिख लेंगे और उसको समझा डिटेल में जाएगा, क्योंकि समझा हुआ ही याद रहता है। तो ये तो था आपका कौन सा सेक्शन, वर्ल्ड रीजनल। तो इसमें सभी पहलुओं पर हमें ध्यान देना पड़ेगा, भौतिक पहलुओं पर भी और मानवीय पहलुओं पर भी। कौन कौन सी आर्थिक गतिविधियां हैं, कौन सी इंडस्ट्रीज हैं, कौन से खनिज हैं, तो ये सब भी इसमें देखना होगा। तो ये तो था आपका वर्ल्ड रीजनल Geography. देखो इसके बाद जो दूसरा बड़ा सेक्शन वो लेता है वो है इंडियन Geography का, भारतीय भूगोल। देखो भारतीय भूगोल जो है वो लोगों को काफी टफ लगता है, क्योंकि इसमें काफी चीजें हैं जो आपको पढ़नी होती हैं, कंसेप्चुअल भी, संकल्पनाएं भी, अवधारणात्मक रूप से भी पढ़नी है और फैक्चुअल भी पढ़ना है। इसमें फैक्ट्स भी आते हैं और आपकी अवधारणाएं, संकल्पनाएं भी आती हैं कई, कि जिनको समझने पर ही क्वेश्चन हल होता है। अभी इसके मैं एग्जांपल देता हूं आपको कि कैसे इसको तैयार कर, कैसे क्वेश्चन आ रहे हैं। देखो इंडियन Geography में भी आपको भौतिक और मानवीय दोनों पक्षों से लेके चलना पड़ेगा। देखो इसमें से क्वेश्चन आते हैं, जैसे दर्रों से क्वेश्चन आया, उसने पूछा है कि बनिहाल दर्रा कहाँ अवस्थित है, सबसे ऊंचा दर्रा निम्नलिखित में से कौन सा है, कौन से दर्रे से होकर जम्मू और श्रीनगर आपस में जुड़े हुए हैं, जो जिला दर्रा के बारे में, तो इस तरह दर्रों के बारे में भी वो पूछता है। इसके बाद पर्वत श्रेणियों के बारे में या पीक्स, चोटियों के बारे में भी वो पूछता है। एक बार क्वेश्चन ये पूछा हुआ है कि दक्षिण कन्याकुमारी के, हाँ, दक्षिण में कन्याकुमारी के समीप अवस्थित कौन सी पर्वत श्रेणी है। एक बार उसने क्वेश्चन पूछा है कि पूर्वी और पश्चिमी घाट कौन से श्रेणियों में आकर मिलते हैं। इस तरह के क्वेश्चन इसमें से आते हैं। इसके अलावा पर्वत श्रेणियों के अलावा वो आपसे द्वीप समूहों से भी क्वेश्चन पूछ लेता है।
कि निम्नलिखित में से कौन सा द्वीप कहाँ अवस्थित है, कौन सा ज्वालामुखी द्वीप है, कौन सा कोरल रीफ पर आधारित द्वीप है। इसके अलावा कुछ क्वेश्चन आपको हिमालय की उत्पत्ति के संदर्भ में समझे जा सकते हैं। हिमालय की उत्पत्ति के संदर्भ में, तो हिमालय की उत्पत्ति के संदर्भ में आपको पूरा प्लेट टेक्टोनिक्स के संदर्भ में हिमालय की उत्पत्ति को समझना होगा। मैदानी क्षेत्र के बारे में वो क्वेश्चन ले लेता है, तटीय मैदानों के संदर्भ में वो क्वेश्चन ले लेता है। तो इस तरह से ये फिजिकल भाग से भी काफी क्वेश्चन लेता है। नदियों के संदर्भ में, नदियां, नदियों के संदर्भ में कई तरह के क्वेश्चन है। पूर्ववर्ती और परवर्ती नदियों में क्या अंतर है, निम्नलिखित में से कौन सी पूर्ववर्ती है। तो आपको समझना होगा कि पूर्ववर्ती नदी क्या है, परवर्ती नदी क्या है, उसके बाद ही आप क्या करोगे, उस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाओगे। नदियां कौन सी कहां से निकलती है, किसकी कौन सी सहायक नदी है, तो इस पर भी क्वेश्चन आ जाता है। नदियां हैं तो नदियों के साथ वो जलाशयों से भी क्वेश्चन ले लेता है, रिजर्वॉयर से, कि निम्नलिखित में से कौन सा रिजर्वॉयर कहां अवस्थित है। तो इसमें कुछ फैक्ट हैं और कुछ आप पर अवधारणात्मक हैं, जैसे हिमालय की उत्पत्ति, नदियों में क्या डिफरेंसेस है, कोरल कौन से कोरल से बने हैं, द्वीप कौन से ज्वालामुखी हैं, तो किस तरह से वो बने हैं, तो समझ लेंगे तो आसानी रहती है उनको याद करने में। इसके बाद देखो और भी इसमें से सेक्शन आता है, जैसे देखो मृदा, सॉइल, तो सॉइल के संदर्भ में भी काफी अच्छे क्वेश्चन आपके bpsc में वो ले रहा है। निम्नलिखित में से किस मृदा की जल धारण क्षमता ज्यादा है, रेगुर मिट्टी की क्या विशेषताएं हैं, निम्नलिखित में से कौन सी ऐसी मिट्टी है जिसमें पौधे जिसमें से ज्यादा जल को प्राप्त कर सकते हैं। तो ये जब आप इसको समझ लोगे तो ये इजी हो जाता है। इसी प्रकार आपका रहता है प्राकृतिक वनस्पति का, प्राकृतिक वनस्पति पर क्वेश्चन आता है। इसमें वो इसका डिस्ट्रीब्यूशन पूछता है, प्राकृतिक वनस्पति को मिलान कीजिए कौन सी वनस्पति कहाँ है, जैसे उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन कहाँ पाए जाते हैं, पतझड़ वन कहाँ है। इसके बाद आपसे पूछ लिया मैंग्रोव है तो सामने इनका आपस में मिलान कीजिए। तो आपको ये सब पता होना चाहिए कि ये इसके बारे में जानकारी होनी चाहिए कि ये है क्या, फिर इनका डिस्ट्रीब्यूशन पता होना चाहिए। तो यहां पर आपको अगर आपने इसके समझ कर अच्छे से इसके कंसेप्ट को समझा है कि किस प्रकार वेदर का या यूं कहूं जलवायु का किस प्रकार संबंध है वनस्पति से, या रेनफॉल का, वर्षा का किस प्रकार का संबंध है वनस्पति से, तापमान का किस प्रकार का संबंध है वनस्पति से, अगर वो समझा है तो आपको इसको याद करने में कोई दिक्कत नहीं होगी। तो इस तरह के क्वेश्चन आ रहे हैं। इसके बाद देखिए, इसके बाद का एक और सेक्शन जो आपका आता है वो है मॉनसून का सेक्शन।
मॉनसून का जो सेक्शन है, इस मॉनसून के सेक्शन में आपसे संकल्पनात्मक क्वेश्चन भी आ जाते हैं, जैसे एल नीनो पर, ला नीना पर, ला नीना हो गया, एल नीनो हो गया, ये भी क्वेश्चन आया हुआ है ला नीना पर। तो ला नीना पर किस प्रकार का ना ला नीना का भारतीय मानसून पर प्रभाव पड़ रहा है, उस पर क्वेश्चन आया हुआ है। तो यहां पर आपको मानसून पूरा अच्छे से समझा हुआ होगा तो आपको ये सॉल्व करने में बहुत ही इजी रहेगा, गलत होने की संभावना नहीं है इनमें। तो ये मानसून हो गया। इसके बाद देखिए, इसके बाद जो सेक्शन आ रहे हैं, जैसे खनिज हो गया, खनिज उद्योगों से क्वेश्चन आ जाता है कि खनिजों का मिलान कीजिए। तो आपको अगर खनिज पेटियों के बारे में जानकारी है, खनिज पेटियां कि कौन सी मिनरल बेल्ट कहाँ है, उसमें कौन कौन से खनिज पाए जाते हैं, रीजन वाइज अगर आपको पता है तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं आती है। लेकिन अगर आप रैंडमली याद करते हैं खनिजों को तो वो याद करना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो इसको हम मिनरल बेल्ट्स के हिसाब से देखेंगे कौन सी मिनरल बेल्ट में कौन से मिनरल्स पाए जाते हैं, और इसी मिनरल्स को जोड़कर हम क्या पढ़ सकते हैं, खनिज पढ़ सकते हैं, सॉरी उद्योग पढ़ सकते हैं कि मिनरल्स से रिलेटेड क्या है, उद्योग है। तो उस एरिया में अगर ये मिनरल मिल रहा है तो इसमें ये वाला उद्योग होगा, तो उद्योग हो सकता है। इसके अलावा जो कुछ सेक्शन और हैं जिसमें थोड़ा सा आपको फैक्ट पे फोकस करना पड़ता है, वो है जनजातियां और ट्रांसपोर्ट। तो ये इतना सेक्शन है जो इंडियन geography में आपसे पूछा जाता है। कुछ संकल्पनात्मक क्वेश्चन है, कुछ फैक्चुअल क्वेश्चन है, लेकिन फैक्ट को भी अगर हम क्या करें, संकल्पनाओं से जोड़ लेंगे तो उन्हें फैक्ट फैक्ट नहीं रह जाते हैं, वो बहुत इजी हो जाते हैं आपके लिए। तो इस तरह के क्वेश्चन जो हैं वो हमें किसमें देखने को मिलते हैं, इंडियन geography. तो ये दो बड़े सेक्शन हैं जहां से वो क्वेश्चन उन लेता है। और इंडियन geography में तो लगभग लोगों को प्रॉब्लम होती है, एक तो इसके कंटेंट में लेकर प्रॉब्लम है, दूसरा इसमें फैक्ट्स है तो लोग फैक्ट्स को रटते रहते हैं, लेकिन फैक्ट्स को रटना नहीं है, फैक्ट्स को समझ कर रटना है। दोनों में बहुत फर्क है, रटना और समझ कर चीजों को याद करने में बहुत अंतर हो जाता है। तो हम इस दोनों चीजों पर फोकस करेंगे, फैक्ट पे तो बात करेंगे ही करेंगे, लेकिन उनको समझेंगे कि ये फैक्ट है तो इसके पीछे का लॉजिक क्या है। तो ये हो जाएगा आपका इंडियन geography. इसके बाद देखिए, इसके बाद के जो सेक्शन है उनमें आता है एक और महत्वपूर्ण सेक्शन है, वो है जलवायु विज्ञान, क्लाइमेटोलॉजी। तो जलवायु विज्ञान में अभी तक इसने कुछ ज्यादा क्वेश्चन नहीं लिए हैं, लेकिन जो ले रहा है वो आपको समझ पर आधारित होते हैं। जैसे आपके क्लाइमेटिक रीजन, जलवायु प्रदेशों से क्वेश्चन लेता है। जैसे एक बार उसने क्वेश्चन पूछा, निम्नलिखित में कौन से क्षेत्र में भूमध्य सागरीय जलवायु पाई जाती है। तो आपको भूमध्य सागरीय जलवायु के संदर्भ में आपको आइडिया होना चाहिए कि ये ऐसा क्षेत्र है जहाँ शीतकाल में वर्षा होती है, महाद्वीपों के पश्चिमी भागों में पाया जाता है, मिड लैटिट्यूड्स में पाया जाता है, तो किन किन क्षेत्रों में पाया जाता है, कुछ ही विशेष क्षेत्र हैं जहां पर ये जलवायु पाई जाती है। तो आपको इसके संदर्भ में आपको पूरा आइडिया होना चाहिए। इसी तरह से विषुवत रेखीय जलवायु के बारे में भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है, ठीक है। इसके अलावा जैसे वायुमंडल की संरचना, वायुमंडल की संरचना पर क्वेश्चन आता है। इसी तरह बहुत सारे सेक्शन है जिसमें जलवायु, ये सारा का सारा फैक्ट बहुत कम है इसमें। फैक्ट जैसे इसमें सिर्फ स्थानीय पवनों का जैसे हुआ, स्थानीय पवने, लोकल विंड्स, इस जैसे फैक्ट ही इसमें है। बाकी सारा का सारा क्लाइमेटोलॉजी है वो आपकी समझ पर खड़ा है। अगर आपने इसको अच्छे से समझा है तो आपको कोई भी क्वेश्चन इसमें गलत नहीं होगा। बहुत इजी है लेकिन समझना इसमें बहुत जरूरी है। इसके बाद एक और सेक्शन है जिस पर हम चर्चा कर सकते हैं, वो है समुद्र विज्ञान, जिसमें से क्वेश्चन दो या तीन क्वेश्चन आता रहता है। दूसरा क्वेश्चन है, दूसरा सेक्शन है समुद्र विज्ञान। देखिए समुद्र विज्ञान में जो फेवरेट टॉपिक है वो यूपीएससी का भी है और पीसीएस का भी है, जल धाराएं। तो जल धाराओं के बारे में वो क्वेश्चन लेता रहता है कि इनकी उत्पत्ति के क्या कारण है, कौन सी जलधारा कहाँ प्रवाहित होती है, कौन सी गर्म जलधारा है, कौन सी ठंडी जलधारा है। तो यहां से इसमें से क्वेश्चन आता है। दूसरा सेक्शन उसका जो है वो है लवणता। लवणता, समुद्री लवणता का क्या कारण है, इसका स्रोत क्या है, कहाँ लवणता ज्यादा पाई जाती है, कहाँ लवणता कम पाई जाती है, उसका क्या कारण है, इस पे क्वेश्चन आता है ज्यादातर। कोरल से क्वेश्चन आ जाता है। इसके अलावा सागरीय तापमान पर भी वो क्वेश्चन लेता है, एक बार ये भी क्वेश्चन आ चुका है तापमान पर भी। तो इस तरह ओशन ओशनोग्राफी पर भी काफी क्वेश्चन आ जाते हैं, एक या दो। देखो किसी भी सेक्शन से अगर आप सोचो कि पंद्रह के पंद्रह क्वेश्चन आएंगे या आठ क्वेश्चन आ जाएंगे, सात आ जाएंगे, तो गलत है। दो दो क्वेश्चन, तीन तीन क्वेश्चन करके ही क्या बनता है, पंद्रह क्वेश्चन बनता है। तो किसी सेक्शन से आठ क्वेश्चन आना तो संभव नहीं है, सभी से दो तीन दो तीन दो तीन क्वेश्चन आता है और मिला के वो पंद्रह से सोलह क्वेश्चन बनता है। तो आपको सभी पर फोकस करने की जरूरत है, जलवायु विज्ञान पर भी और समुद्र विज्ञान पर भी। इसके बाद जो एक दो सेक्शन और बचते हैं वो है भू आकृतिक विज्ञान, जियोमॉर्फोलॉजी, भू आकृतिक विज्ञान। इसमें उसने वलन के प्रोसेस पे क्वेश्चन पूछा हुआ है, प्लेट्स के बारे में पूछा हुआ है कि कोकोज प्लेट कहाँ अवस्थित है, कोकोज प्लेट्स के बारे में पूछा है। वलन की प्रोसेस पे मैंने बता ही दिया कि आपको वलन पर क्वेश्चन पूछा हुआ है, भ्रंश पर क्वेश्चन उसने का पूछा है, इंटीरियर ऑफ द अर्थ, पृथ्वी की आंतरिक संरचना, इंटीरियर ऑफ द अर्थ, पृथ्वी की आंतरिक संरचना के बारे में क्वेश्चन आ जाता है। तो यहां से भी एक या दो क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकते हैं। और एक लास्ट सेक्शन जो आपका बचता है वो है बायोजियोग्राफी, जिसे बोलते हैं जैव भूगोल। जैव भूगोल में वो आपसे क्वेश्चन जो पूछता है वो बायोम से पूछता है। ये एनवायरनमेंट का सेक्शन भी आ जाता है और जैव भूगोल का भी है। तो यहाँ से बायोम्स के सेक्शन में क्वेश्चन पूछता है, निम्नलिखित में कौन सा बायोम कहाँ अवस्थित है, उसकी क्या विशेषताएं हैं, जैसे सवाना तुल्य बायोम की क्या विशेषता है, इक्वेटोरियल बायोम की क्या विशेषता है, मॉनसूनी बायोम की क्या विशेषता है, निम्नलिखित में से ऐसा कौन सा बायोम है जहां पर मुलायम लकड़ी पाई जाती है। तो ये सारे क्वेश्चन मृदा के संदर्भ में क्वेश्चन आ जाता है कि मृदा को प्रभावित करने वाला कारक कौन सा है। तो ये सारा सेक्शन जैव भूगोल में है, तो इसमें भी कभी कभार एक से दो क्वेश्चन आ जाता है। तो ये सारा का सारा geography का सेक्शन था जहां से आपको थोड़ा थोड़ा दो दो तीन तीन क्वेश्चन करके पूरे पंद्रह से सोलह क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलते हैं। लेकिन ये पंद्रह से सोलह क्वेश्चन मैंने आपको पहले भी बताया कि आप गलत करने की संभावना इसमें बहुत कम होती है। तो ये था आपका geography का सेक्शन। अगर आप इसमें डायरेक्टली अगर अपना फोकस पूरा करें तो मुझे लगता नहीं है कि इसमें कुछ ऐसी संभावना है कि आप कुछ गलत करके आओगे। करने वाले तो मुझे लगता है पंद्रह में से पंद्रह भी बना सकते हैं। तो ऐसा सेक्शन है ये। तो इसके साथ ही देखो, अब आप देखते हैं एनवायरनमेंट का सेक्शन, पर्यावरण का। देखिए पर्यावरण का सेक्शन जो है एनवायरनमेंट का, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता चला जा रहा है। हर एग्जाम में इस से क्वेश्चन आता है, क्योंकि दौर ही ये एनवायरमेंटलिज्म का है, पर्यावरणवाद का दौर है। हर चीज को पर्यावरण से रिलेट किया जा रहा है। न्यूज़पेपर भरे रहते हैं एनवायरनमेंट से। अभी कॉप ट्वेंटी सेवन हुआ है तो वो पूरा चर्चा में बना रहता है, इसलिए एनवायरनमेंट इंपॉर्टेंट हो जाता है। बहुत ही महत्वपूर्ण ये है। अब देखते हैं bpsc इस पर कब ज्यादा फोकस करता है, लेकिन करना चाहिए उसे। तो पहले से ही जो बूझ लिया जाए वही फायदा रहता है, आने के बाद कहेगा तो कोई फायदा नहीं रहेगा। तो पहले से इसको भी प्रिपेयर करके चलें कि संभावना इसकी रहती है। तो देखो इसमें हमें क्या पढ़ना है, पारिस्थितिकी तंत्र की विशेषताएं हो गया, जैसे इकोसिस्टम के बारे में हमें पढ़ना होगा, इकोसिस्टम हो गया, आपको बायोडायवर्सिटी के बारे में पढ़ना होगा, इसके बाद आपको वेटलैंड्स के बारे में पढ़ना होगा, इसके बाद आपको ओजोन क्षरण के बारे में पढ़ना होगा, global warming and climate change के बारे में पढ़ना होगा। इसके बाद आपने एक सेक्शन और जो क्वेश्चन फेवरेट रहता है पीसीएस का, वो है सुपोषण, यूट्रोफिकेशन। इस सेक्शन को भी आपको देखना होगा। और ये भी अपने आप में कई चीजों से मिलके बने हैं, जैसे पॉपुलेशन पिरामिड क्या है, फूड चेन क्या है, फूड वेब क्या है, इसके अलावा इकोसिस्टम के कौन से घटक होते हैं, इकोसिस्टम इकोलॉजी के अध्ययन के स्तर कौन से हैं, इकोलॉजी के।
पढ़ने के अध्ययन कौन से, किस किस स्तरों पर उसे पढ़ा जाता है, बायोजियोकेमिकल साइकिल है उसको देखना होगा थोड़ा सा, ठीक है। बायोडायवर्सिटी के क्षरण के क्या कारण है, इनके संरक्षण के उपाय, इनके संरक्षण के उपाय, बायोडायवर्सिटी के ओजोन संरक्षण के उपाय, क्लाइमेट चेंज को रोकने के उपाय, इसके लिए क्या किया जा रहा है। तो इस संदर्भ में अभी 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 हमारा कॉप 27 चल रहा है, वो उसके संदर्भ में देखेंगे। इससे पिछलों को भी देखना पड़ेगा कि कहाँ से ये बात शुरू हुई, सस्टेनेबल डेवलपमेंट पे बात करनी होगी। तो ये सारी चीज़ें हमें इन्वायरमेंट के सेक्शन में भी देखनी होगी, क्योंकि इन्वायरमेंट में मुझे लग रहा है कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो आपको इसको भी लेकर चलना होगा। तो देखिए इस प्रकार हमने अभी देखा कि geography और एनवायरनमेंट का जो सेक्शन है वो आप अगर कुछ कुछ चीज़ों पर फोकस रखें तो इजीली हो सकता है और एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा है इसमें। तो अब आने वाले सेक्शन में जब हम क्लास स्टार्ट करेंगे तो हम इन्हीं पहलुओं को लेके चलेंगे। तो सबसे पहले हम जो स्टार्ट करेंगे वो क्लाइमेटोलॉजी से ही शुरू करेंगे और धीरे धीरे उसके कंसेप्ट्स को बिल्ड करेंगे और फिर धीरे धीरे आगे बढ़ते चले जाएंगे। क्योंकि अगर कंसेप्ट क्लियर है तो उसके बाद अगली चीज़ों को पढ़ने में कोई दिक्कत नहीं होती है। जैसे मैंने कहा आपको वर्ल्ड रीजनल geography, अगर ये आपका क्लाइमेटोलॉजी तैयार है, जियोमॉर्फो थोड़ा तैयार है और शैनो तैयार है, तो इसे पढ़ने में कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं आए। इसी प्रकार अगर ये वाला सेक्शन तैयार है तो इंडियन geography को पढ़ने में भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। वहाँ मानसून हो गया, मृदा हो गई, वनस्पति हो गई, उसको पढ़ने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो इसलिए ये आपका नींव तैयार करेगा, क्लाइमेटोलॉजी, जियोमॉर्फो, शैनो, ये सब आपको आगे पढ़ने में नींव तैयार करता है। तो इसी तरह हम इस सीक्वेंस को लेकर चलेंगे। तो आज यहीं रुकते हैं, धन्यवाद।